देखो भैया, यहाँ जो हमारा ये सेक्शन है तो यहाँ से हमको करना है क्वेश्चंस को पहला। जैसे ये बच्चों डेली पुलिस के लिए एक सेट कराया जा रहा है, पैंतीस सैंतीस क्वेश्चन का डेली एक सेट होगा और ये वीडियो नंबर वन है और इस पर आपको मैं रोज़ एक क्वेश्चंस कराऊंगा, सैंतीस क्वेश्चन, ठीक है। मैं कोशिश करूंगा कि आपकी जो वीडियो है ये अप्रॉक्स दस मिनट के अंदर में ही ख़त्म हो जाए, ठीक है। तो जैसे पहला क्वेश्चन है, गंगा मैया उपन्यास के लेखक कौन है, है ना। ये जैसे आपका है पहला वीडियो पहला है, तो गंगा मैया उपन्यास के लेखक कौन है? तो गंगा मैया उपन्यास के लेखक जो हैं बच्चों वो हैं भैरव प्रसाद गुप्त, और इनकी दो अन्य पुस्तक और भी रही हैं, इनकी जो है दो अन्य पुस्तक और भी रही हैं, और वो दोनों पुस्तकें कौन-कौन सी रही हैं? तो इन्होंने दो और पुस्तक लिखी, जैसे पहला सती मैया का चौरा, ठीक है, सती मैया का चौरा और सती मैया का चौरा, और इसके अलावा इन्होंने एक पुस्तक लिखी है, कौन सी? मेरी कहानियाँ इत्यादि, ठीक है, ये इन्होंने एक पुस्तक लिखी है, ठीक है बच्चों। अच्छा, इसके बाद अगर हम, हम आगे बढ़ें, सती मैया एक चौरा के बाद अगर हम आगे बढ़ें, निम्नलिखित वाक्य में खाली स्थान के लिए सही शब्द का चुनाव कीजिए। आजकल के नौजवानों ने बुजुर्गों की क्या खराब कर रखी है? तो बच्चों हो जाएगा आंसर मिट्टी। ये कहावत है, बुजुर्गों की मिट्टी खराब कर रखी है। आजकल के नौजवानों ने बुजुर्गों की मिट्टी खराब कर रखी है। आंसर क्या होगा आपका? बुजुर्गों की मिट्टी। चैन की बंसी बजाना मुहावरे का सही अर्थ होगा। तो ये चैन की बंसी बजाने का जो अर्थ होता है सुख में रहना, सुख में रहना, इसका सही अर्थ क्या होगा? सुख में रहना। अगर हम यहाँ से आगे बढ़ें, लोग भूल गए हैं, लोग भूल गए हैं, ये पर साहित्य अकेडमी पुरस्कार पाने वाले कवि कौन है? तो ये जो पुस्तक है ना बच्चों, लोग भूल गए हैं, ये पुस्तक है आपकी रघुवीर सहाय की, और इन्होंने ये पुस्तक लिखी थी, और इसके लिए इनको जो है वर्ष 1984 में कब दिया गया था? वर्ष 1984 में इनको साहित्य अकेडमी अवार्ड दिया गया था। मुदित मनोहर मानस देखा, पंक्ति में अलंकार है। तो ये जो इसमें अलंकार होगा, इसमें अनु अनुप्रास अलंकार होगा। अनुप्रास अलंकार की पहचान क्या होती है? जैसे देखिए एक ही पंक्ति में म म म का बार बार रिपीटेशन हो रहा है, बार बार म आ रहा है, तो उसकी परिभाषा क्या है भाई? जब एक ही पंक्ति में एक ही वर्ण को एक से अधिक बार प्रयोग किया जाए तो वहां पर क्या होता है? अनुप्रास अलंकार होता है। अगला जो क्वेश्चन है आपका, देखिए क्वेश्चन नंबर छह देखते हैं, त्रिभुवन शब्द में कौन सा समास है?
तो त्रिभुवन शब्द में कौन सा समास है? तो त्रिभुवन, ये जो आप देख रहे हो क्वेश्चन, तो आपको मैंने पहले ही बताया है कि इसमें द्विगु समास होगा। क्या होगा? द्विगु समास। द्विगु समास की पहचान क्या होती है भाई? जिस समास का जो शुरुआत होता है अगर किसी किसी नंबर से हो, संख्या बोधक शब्द से हो, तो इसमें संख्या बोधक शब्द क्या है? द्वि। तो द्वि क्या करता है? ये ऐसे समास में प्रयोग होगा जो क्या हो आपका द्विगु समास हो। तो जब अगर किसी समास में किसी शब्द में जो पहला शब्द है अगर वो किसी संख्या को रिप्रेजेंट कर रहा है तो वहां पर द्विगु समास होगा। जो अगला है अगर हम देखें क्वेश्चन, स्वर्गारोहण का संधि सही संधि विच्छेद कौन सा होगा? तो देखिए इसमें स्वर्ग प्लस आरोहण होगा, है ना। इसमें आंसर होगा आपका डी। स्वर्गारोहण का क्या होगा? स्वर्ग प्लस आरोहण। क्वेश्चन नंबर आठ देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द पुल्लिंग है? तो पुल्लिंग का मतलब होता है जो मेल कैरेक्टर को रिप्रेजेंट करे। तो व्यय, व्यय क्या होगा? व्यय क्या होगा? पुल्लिंग होगा। जैसे व्यय होगा तो जैसे आय हुई, लहर आई, नहर गिरी, लेकिन व्यय क्या होगा? व्यय होगा। तो होगा शब्द किसको रिप्रेजेंट कर रहा है? पुल्लिंग को। अगर हम यहां से आगे बढ़ें तो लोभ, यह संज्ञा का कौन सा प्रकार है? ठीक है बच्चों, जैसे लोभ संज्ञा का, तो ये भाववाचक संज्ञा होगा। क्या होगा? ये भाववाचक संज्ञा होगा। उसने कहा था किसकी प्रसिद्ध कहानी है? देखो उसने कहा था ये चंद्रधर शर्मा की, चंद्रधर शर्मा गुलेरी की पुस्तक है और इसको इन्होंने 1915 में लिखा था। कब लिखा था बच्चों? 1915 में इन्होंने इसको लिखा था। ठीक है, केंद्रीय हिंदी निदेशालय भारत सरकार द्वारा प्रकाशित पत्रिका कौन सी है? तो ये भाषा जो पत्रिका देखिए, ये जो भाषा लिखी हुई है, ये पत्रिका केंद्रीय हिंदी निदेशालय के द्वारा प्रकाशित की जाती है भाषा। इसमें आंसर क्या होगा आपका? बी। क्वेश्चन नंबर बारह को देखिए। क्वेश्चन नंबर बारह में आपसे कह रहे हैं निम्नलिखित में से कौन सा शब्द उपसर्ग रहित है? उपसर्ग किसमें नहीं है? तो उपसर्ग बच्चों त्रयंबक में नहीं है। उपसर्ग क्या होता है? जो शब्द के पहले जुड़ता है। निम्नलिखित में से कौन सा तद्भव नहीं है, है ना। सवाल पूछ रहा है आपसे कौन सा तद्भव नहीं है, तो चंद्र में कोई, ये चंद्र जो है तत्सम शब्द है, ये तद्भव नहीं है। ठीक है, अगर हम यहां से आगे बढ़ें तो रसोई घर में कौन सा समास है? रसोई घर में कौन सा समास होगा? तो यहां पर होगा तत्पुरुष समास। क्या होगा यहाँ पे? तत्पुरुष समास होगा। रसोई घर में क्या होगा? तत्पुरुष समास होगा। अब जो तत्पुरुष समास है इसकी पहचान हम कैसे करें? तो देखो जैसे रसोई घर का अगर हम समास विग्रह होगा, रसोई के लिए घर, इसमें चतुर्थी तत्पुरुष समास है, अतः रसोई घर में क्या होगा आपका? तत्पुरुष समास होगा। अगर हम यहाँ से आगे बढ़ें, सवाल नंबर पंद्रह देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द पुल्लिंग है? तो पुल्लिंग पहचानना है तो कैमरा खोलो, कैमरा खुला है, तो कैमरा क्या होगा आपका? पुल्लिंग होगा। तलवार लटकी है, प्लेट खाली है, पायल बज रही है, तो रही है, लटकी है, खाली है, ये सब क्या रिप्रेजेंट कर रहा है? स्त्रीलिंग को रिप्रेजेंट कर रहा है। ये सब स्त्रीलिंग है। लेकिन ये जो आंसर होगा आपका, ये कैमरा, ये क्या होगा? ये पुल्लिंग होगा आपका। अगर हम सवाल नंबर सोलह को देखें, इसमें से कौन सा शब्द, इसमें से कौन सा, इसमें से कौन सा शब्द भाव का अर्थ नहीं है। भाव, भाव का अर्थ नहीं है। तो बच्चों भाव का जो चमक होता है ना, ये अर्थ चमक नहीं होता है, लेकिन भाव का मतलब विचार होता है, भाव का मतलब दर भी होता है और भाव का मतलब श्रद्धा भी होता है, लेकिन इसका जो ये अर्थ होगा ये नहीं होगा, चमक नहीं होगा, ठीक है। अगर आप यहाँ से आगे बढ़े, तालव्य महाप्राण में, तालव्य महाप्राण अघोष, जैसे आप तालव्य महाप्राण अघोष व्यंजन वर्ण का उदाहरण कौन सा है, तालव्य क्या, तो इसमें आंसर होगा बेटा आपका छ। क्या होगा? छ। इस चित्र को छूना मना है, यह किस प्रकार का वाक्य है? इस चित्र को छूना, तो बच्चों ये निषेधात्मक है, मतलब यहाँ पर रोक लगाई गई है, तो यह कैसा होगा? निषेधात्मक होगा। सही वर्तनी वाला शब्द कौन सा है? जिसका सही वर्तनी वाला शब्द मतलब जो सही लिखा गया है, तो इसमें लिखा गया है कार्यालय, ये सही लिखा गया है, बाकी में त्रुटि है, बाकी शब्द ठीक नहीं है। कार्यालय, अच्छा एक मिनट एक मिनट एक मिनट, सॉरी सॉरी मैं कार्यालय गलत लिख दिया, इसमें आपका आंसर ये नहीं होगा, आंसर बी होगा आपका, ठीक है। कार्यालय जो होगा ये सही आंसर है, ये मैं गलत ठीक कर दी गलती, सॉरी। अगर हम यहाँ से आगे बढ़ें तो सवाल नंबर 20 देखिए, 20 में कह रहा है इसमें से अर्धसम मात्रिक जाति का छंद कौन सा है? अर्धसम मात्रिक जाति का छंद, देखो भैया जिस छंद का प्रथम और तृतीय तथा द्वितीय और चतुर्थ चरणों में मात्राओं अथवा वर्णों की संख्या बराबर होती है उसे हम अर्धसम मात्रिक छंद कहते हैं। तो दोहा, सोरठा, बरवै, उल्लाला अर्धसम मात्रिक छंद हैं, अतः जो विकल्प बी है ये क्या है? सही होगा, ठीक है। विकल्प बी क्या होगा? सही होगा। प्रत्येक रस में संचरण करने वाले भाव को क्या कहते हैं? जो प्रत्येक रस में संचरण करने वाले भाव को क्या कहते हैं? तो ये संचारी भाव कहलाता है। जो मतलब जो रस संचरण करता है उसको हम संचारी भाव कहते हैं। सवाल नंबर 22 देखिए, गिरिधर में कौन सा समास होगा? तो यहाँ पर बहुव्रीहि समास होगा बच्चों, ठीक है। बहुव्रीहि समास की पहचान क्या होती है? जैसे मान लीजिए कि प्रथम और द्वितीय पद दोनों जो है अपना मूल अर्थ खो दें और किसी तीसरे या, या मतलब कोई तीसरा पद गौण हो जाए, कोई तीसरा जो है उसका अर्थ कहीं और पड़े, तो ऐसे पद को हम लोग क्या बोलते हैं? बहुव्रीहि समास बोलते हैं। जैसे गिरिधर जो शब्द है वो किसके लिए प्रयोग हुआ है? मुरली वाले के लिए, यानी कि कृष्ण के लिए, ठीक है। अगर हम आगे बढ़ें, सन्मार्ग में प्रयुक्त संधि कौन सी है? देखिए सन्मार्ग में कौन सी संधि होगी? तो बच्चों यहाँ सन्मार्ग में हमारी होनी चाहिए आपका व्यंजन संधि होना चाहिए। क्या होना चाहिए बच्चों? व्यंजन संधि। सन्मार्ग में क्या होगा आपका? व्यंजन संधि होगा। ये हमारा आंसर है। अब अगर हम यहाँ से आगे बढ़ें तो आइए देखते हैं अगला सवाल नंबर, सवाल नंबर 24 देखिए, इसमें से तत्सम शब्द कौन सा है? ठीक है, तो इसमें से हमको तत्सम बताना है, तत्सम, तत्सम। तो बच्चा पार्टी इसमें आपका जो दिया होगा जो स्वर्ण है यही तत्सम है, क्योंकि ये संस्कृत से एज it is लिया गया है, ये विकृत रूप नहीं सही रूप है। इसमें से कौन सा शब्द शुद्ध है, यानी कि इसमें से कौन सा शब्द जो है वो सही लिखा गया है, तो यानी जो शब्द है ये बिल्कुल सही लिखा गया है, ए आंसर होगा इसमें। जिस पुरुष की पत्नी साथ नहीं हो के लिए कौन सा शब्द होगा? भाई जिस, जिस पुरुष की पत्नी साथ न हो उसके लिए होता है विपत्निक, और जिस पुरुष की स्त्री नहीं हो, मर गई हो, उसको बोलते हैं विधुर। निम्नलिखित चार विकल्पों में से दिए गए हैं, उसमें से एक विकल्प का चयन करें जो शब्द का सबसे अच्छा विकल्प है। नियत, नियत का मतलब क्या होना चाहिए बच्चों? तो नियत का आप जानते हो निश्चित, जो फिक्स है, जो पहले से जो है, नियति निश्चित फिक्स है, है ना। तो अच्छा, लेकिन इसमें नियत जो है थोड़ा सा और भी कन इच्छा हो सकती है। नि-, नियति जो होती है वो निश्चित होता है, और नियति सॉरी इसमें जो आप आंसर मारोगे उसमें आप बेस्ट आंसर मारिए आप इच्छा। नियत का मतलब क्या बच्चों? इच्छा। और नियति का मतलब क्या होता है? जो निश्चित होता है वो होता है। क्वेश्चन नंबर 28 देखिए, तो यहाँ पर जो क्वेश्चन नंबर 28 दिया गया है, निम्नलिखित में चार विकल्पों से उस विकल्प का चयन करें जो दिए गए सही समान अर्थ वाला है। ठीक है, शरीर, तो शरीर का अर्थ क्या होगा? तो बच्चों शरीर का जो अर्थ होगा कलेवर होगा। क्या होगा? कलेवर होगा। ठीक है, 29 नंबर सवाल देखिए, खेलों की दुनिया किसकी चपेट में आ गई है? तो खेलों की दुनिया किसकी चपेट के, व्यवसायीकरण के चपेट में आ गई है, यानी कि खेल को भी क्या कर दिया उन्होंने, व्यवसायिक कर दिया है। ठीक है, अगर हम सवाल नंबर 30 को देखें, दिन भर जैसे निम्नलिखित चार विकल्पों में से सवाल कह रहा है कि चार विकल्पों में से उस विकल्प का चयन करें जो रेखांकित शब्दों का सही अवयव का भेद हो। आज दिन भर वर्षा होती रही, आज दिन भर वर्षा होती रही, तो बच्चों इसमें होगा क्रिया विशेषण अवयव, क्रिया विशेषण अवयव। यहां से आगे बढ़िए, डेजिग्नेशन का हिंदी पर्याय कौन सा है? तो देखो बच्चों डेजिग्नेशन का हिंदी पर्याय होगा पदनाम। डेजिग्नेशन का हिंदी पर्याय क्या होगा? मतलब आपका क्या स्थिति है, आप किस, किस पोस्ट पे हो, तो पोस्ट को हिंदी में कहते हैं पदनाम। इनमें से स्त्रीलिंग शब्द कौन सा है? तो इसमें से स्त्रीलिंग शब्द कौन सा है? तो इसमें होगा आपका संस्कार। ठीक है, आ, जो आपका सवाल होना चाहिए, sorry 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 sorry, संस्कार नहीं होगा, इसमें आंसर होगा आपकी भूमिका, भूमिका रही है ना, उसके संस्कार अच्छा है, संस्कार अच्छा तो पुल्लिंग हो गया, और भूमिका रही, रही आ गया तो इसके लिए क्या है, ये स्त्रीलिंग है। ये ये मैंने पैसेज पढ़ा हुआ है, तो आप पैसेज को एक बार पढ़ना अच्छे से, टाइम के चूंकि अभाव है इसलिए मैं आपको बता दे रहा हूँ। जो 33 नंबर क्वेश्चन है तो इसमें आंसर होगा आपका ए, यानी कि कार्य के संदर्भ में मोबाइल फ़ोन की उपयोगिता है, कहीं भी रहकर कार्य पूरा कर सकना, ये इस पैराग्राफ में दिया हुआ है। व्यस्तता की स्थिति में मोबाइल फ़ोन के कारण क्या हो जाता है? तो बच्चों देखो, व्यस्तता की स्थिति में मोबाइल फ़ोन के कारण व्यवधान उत्पन्न हो जाता है। ठीक है, मोबाइल फ़ोन जहाँ सुखद है वहीं, वहीं पर ये क्या है, वहीं पर ये दुखद भी है। ये पैसेज में आपको दिया गया है। सवाल नंबर 36 देखिए, मोबाइल फ़ोन के प्रयोग में सावधानी बरतने मोबाइल फ़ोन के प्रयोग में सावधानी बरतने से क्या होगा? देखो, अगर हम मोबाइल फ़ोन को सावधानी से प्रयोग करेंगे तो इससे हमको लाभ होगा। गद्यांश का उचित शीर्षक बताइए। तो गद्यांश के लिए जो उचित शीर्षक होगा मोबाइल फ़ोन, वो ज़्यादा बेहतर ऑप्शन है। Thank you so much for watching और अभी अगला वीडियो फिर कल आपको हम पब्लिश कर देंगे। Thank you so much guys, bye bye, take care.